तो दोस्तों क्या आप भी अपना कोई jio sim bsnl में पोर्ट करना चाहते हो तो आज की यह वीडियो दोस्तों खास आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो के अंदर यहाँ पे आप सभी को बताने वाला हूँ कि आप लोग किस तरह से अपने किसी भी jio sim को कैसे bsnl में पोर्ट कर सकते हो, क्या-क्या चीज़ें वहाँ पे लगती हैं, सब कुछ इस वीडियो के अंदर यहाँ पे आप सभी को बताने वाला हूँ। और ख़ास जब भी यहाँ पे मैं आप सभी को बता दूँ, जब भी आप jio sim को bsnl में पोर्ट करना चाहते हो तो आपको तीन बातों का ज़रूर से ज़रूर ख्याल रखना है। वो क्या चीज़ें हैं सब कुछ इस वीडियो के अंदर यहाँ पे आप सभी को बताने वाला हूँ, कैसे आप jio sim को bsnl में पोर्ट करोगे, सब कुछ यहाँ पे लैपटॉप के साथ आप सभी को बताऊंगा। लेकिन दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमारी यह वीडियो आप सभी को पसंद आती है तो बस यहाँ पर एक छोटा सा काम कर लेना कि इस वीडियो के ऊपर एक लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल का आइकन दिखेगा उसको भी दबा करके ऑल ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिएगा, ताकि आपको न्यू वीडियो की जो अपडेट है वो लगातार मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आप सभी को बताते हैं कैसे आप लोग अपने किसी भी जो jio sim है उसे कैसे bsnl में पोर्ट कर सकते हो, सब कुछ चलो आप सभी को बता देते हैं दोस्तों। तो देखो दोस्तों सबसे पहले मैं आप सभी को यहाँ पे बता दूं, तीन ऐसी खास बातें आपको जरूर से ख्याल रखनी है जब भी आप jio sim को अपने bsnl में पोर्ट करना चाहते हो। तो आपको यहाँ पे क्या करना है कि सबसे पहली बात तो आपका जो सिम है ना दोस्तों वो तीन महीने पुराना होना चाहिए अगर आप jio sim को यहाँ पर कन्वर्ट करना चाहते हो bsnl में। एंड उसके बाद जो दूसरी बात यह है कि अगर आपने कोई करंट प्लान अभी फ़िलहाल में ही जो रिचार्ज प्लान है वो jio का करा है और अगर आप अपने jio sim को bsnl में कन्वर्ट कर दोगे तो आपका जो प्लान है वो ख़त्म हो जाएगा, एंड हो जाएगा, एकदम दी एंड वो हो जाएगा और आपको वो प्लान बिल्कुल यहाँ पे समाप्त हो जाएगा। और आपको bsnl में दोस्तों यहाँ पे पूरा जो नया प्लान के साथ चलना पड़ेगा, जो भी आपने bsnl में कराना चाहते हो वो आपको फिर से वहाँ पे पैसे लगेंगे। तो आपको ये बात ख्याल रखना है कि आपका जो करंट प्लान चल रहा है वो एकदम से समाप्त हो जाएगा, एंड हो जाएगा दोस्तों। और जो तीसरी चीज़ वो ख्याल रखना है दोस्तों कि अगर आप यहाँ पर jio sim को अपने bsnl में पोर्ट कराना चाहते हो तो आपको वहाँ पे अपने एरिए का जो नेटवर्क होता है उसे ज़रूर जांच लेना है कि यहाँ पर आपको आसपास पता कर लेना है कि जो bsnl का नेटवर्क है वह कैसा है और आपका जो डाटा वगैरह चलेगा वो स्पीड कितनी देता है, इंटरनेट स्पीड कितनी है, आपको वो यहाँ पे ज़रूर से ज़रूर ख्याल रख लेना है, वह आपको पता कर लेना है, उसके बाद ही यहाँ पे जाना है। आपको जहाँ भी आप bsnl का स्टोर हो या फिर जहाँ पे सिम वगैरह बिकता है वहाँ पे भी आपको पता कर लेना है कि आपको दोस्तों यहाँ पर यह स्पीड कैसे मिलेगी, कैसे क्या होगा, तभी आपको यहाँ पर अपना jio को पोर्ट कराना bsnl में, वरना मत कराना। अगर आप ऐसे करा लेते हो कोई लालच में कि जो bsnl का रिचार्ज है वो बिल्कुल सस्ता है तो आपको वहाँ पे पछताना पड़ जाएगा, क्योंकि जब इंटरनेट ही स्पीड ही नहीं सही रहेगी और नहीं चल पाएगा आपका नेटवर्क सही से तो आपको वहाँ पे बिल्कुल कोई भी फ़ायदा नहीं है, चाहे जितना सस्ता हो दोस्तों। फाइनली दोस्तों चलो मैं आप सभी को बताता हूँ कि आप लोग किस तरह से अपने jio नंबर को bsnl में कन्वर्ट कर सकते हो, कैसे bsnl में पोर्ट कर सकते हो। चलो मैं आप सभी को यहाँ पे बता देता हूँ। आपको यहाँ पे दोस्तों करना क्या है, सबसे पहले तो आपको क्या करना है कि आपको अपना डायल कोड ओपन करना है। डायल पैड ओपन करने के बाद यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे टाइप करना है। टाइप करने के लिए सिंपली आपको टाइप करना है वन नाइन जीरो जीरो, ठीक है। इतना टाइप करने के बाद सिंपली दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है कि आपको इस नंबर को ना आपको अपने सेव करना होगा, ठीक है। सबसे पहले तो आपको इस नंबर को दोस्तों यहाँ पे सेव कर लेना है। वन नाइन डबल ज़ीरो टाइप करके सिंपली यहाँ पर क्रिएट न्यू अकाउंट वाले इस ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक आउट करके दोस्तों आपको यहाँ पे सेव कर लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सिंपली आप देख सकते हो ऑलरेडी सेव कर रखा है, लेकिन आप यहाँ पे सेव कर लेना इस तरह से। आपको सिंपली यहाँ पर कोई भी नाम डाल देना है, या फिर हम चलो यहाँ पर सिंपली सा वन नाइन डबल ज़ीरो ही टाइप करके सिंपली सेव कर देते हैं। आपको इस तरह से यहाँ पे सेव कर लेना है। सेव करने के बाद हम लोग सिंपली यहाँ पे क्या करेंगे, हम लोग सिंपली यहाँ पर मैसेज वाले ऑप्शन को ओपन करने करेंगे, यहाँ पर मैसेज वाले ऐप को। एंड उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको क्या टाइप करना है, आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है। सर्च वाले ऑप्शन में जाना है। यहाँ पर सर्च वाले ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पर जो हमने नंबर सेव किया है उसे यहाँ पर दोस्तों हम लोग यहाँ पे टाइप करेंगे, ठीक है। वन नाइन डबल ज़ीरो यहाँ पे टाइप करेंगे एंड उसके बाद हमारा ये नंबर यहाँ पे आ चुका है। हम सिंपली यहाँ पर ओपन करते हैं एंड उसके बाद यहाँ पे आपको क्या लिखना है मैं आप सभी को बताता हूँ, ठीक है। आपको स्मॉल लेटर में नहीं टाइप करना है एंड यहाँ पे पी ओ आर टी, ठीक है, पोर्ट टाइप करना है कैपिटल लेटर में। एंड उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, स्पेस दे देना है। स्पेस देने के बाद जो भी नंबर आप यानी कि जो भी जियो नंबर आपका है उसे आप पोर्ट करना चाहते हो, सिंपली आपको वही यहाँ पर अपना जो जियो नंबर है दोस्तों उसे यहाँ पे आपको इस तरह से टाइप कर देना है, जो भी आपका हो, ठीक है। उसे टाइप करने के बाद दोस्तों सिंपली यहाँ पर क्या करना है, एसएमएस वाले इस ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक आउट करके यहाँ पर भेज देना है, ठीक है। इनको यहाँ पर जैसे आप भेज देते हो, भेजने के बाद यहाँ पर आपको एक मैसेज आ जाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ वो मैसेज कौन सा है। यहाँ पर मैं मेरा जो मैसेज आया था वो ये है, तो मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ ये मैसेज वो है मेरा। आपको यहाँ पर दोस्तों एक कोड मिलता है, ठीक है। आपको यहाँ पर एक कोड मिलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हो लाइव प्रूफ के साथ आपको ये कोड मिलता है जो कि यूपीसी कोड बोलते हैं उसके, ठीक है। आपको ये यूपीसी कोड को क्या करना है कि इसे रख लेना संभाल के। एंड ये यूपीसी कोड दोस्तों आपको चार दिन तक वैलिड रहता है। यहाँ पर आप देख सकते हो वैलिड अप टू चौदह तारीख सतवां महीने दो हज़ार चौबीस, यानी कि कल मैंने ये यूपीसी कोड को यहाँ पर लिया था, तो यहाँ पर मेरा चार दिन का यहाँ पर वैलिड है। चार दिन के बाद यहाँ पर ये एक्सपायर हो जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर इस कोड को अच्छे से संभाल के रख लेना है एंड जाना है किसी भी आपको अपने नियर बाय यानी कि आसपास जो भी स्टोर हो bsnl का जहाँ पर सिम वगैरह बिकता है वहाँ पे आपको जाना है और यह कोड आपको उसे दिखाना होगा। एंड उसके बाद जो जिस नाम से आप पोर्ट कराना चाहते हो वो उसका आधार कार्ड लगेगा, आपको वहाँ पे जाना है एंड उसके बाद ये कोड दिखाना है एंड आधार कार्ड देना है, तो आपका जो सिम है दोस्तों वह पोर्ट हो जाएगा बहुत ही सिंपल तरीके से, आसान तरीके से, ठीक है। तो इतना काम आपको यहाँ पे कर लेना है दोस्तों। एंड यहाँ पर आप लोगों को मैं बता दूँ कि आपको एक बात ज़रूर से ख्याल रखना है, वो वो है नेटवर्क का। आपके एरिया में नेटवर्क कैसा वो आपको ज़रूर ज़रूर यहाँ पे कर लेना है अच्छी तरीके से जांच, उसके बाद ही पोर्ट आपको कराना है दोस्तों। या मैं बात इसलिए बार बार कर रहा हूँ क्योंकि ये बहुत से बंदे ऐसे हैं जो बिना कुछ सोचे समझे जाकर पोर्ट करा ले रहे हैं, तो आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको पहले अच्छी तरीके से जाँचना है, उसके बाद पोर्ट करा लेना है। अगर दोस्तों आप यह सोच रहे हो कि मैं अपने jio sim को खुद से पोर्ट कर लूँगा, bsnl में कन्वर्ट कर लूँगा, तो आप ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर सकते। यह राइट से सिर्फ उनके पास होता है जो सिम वगैरह बेचते हैं, ठीक है। तो आप लोगों को यह ख्याल रखना है और जाकर पोर्ट करा लेना है। तो उम्मीद करते हैं आप सभी को हमारी यह वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल का आइकन देगा उसको भी दबा करके ऑल ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिएगा ताकि आपको वीडियो की जो अपडेट है वो लगातार मिलती रहे। तो मिलते हैं फिर से किसी न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।